Hello my friends, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम लिखने वाले हैं gantantra diwas par nibandh 450 शब्दों में। तो ज़्यादा देर ना करते हुए दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। निबंध गणतंत्र दिवस। प्रस्तावना। 26 जनवरी को प्रत्येक वर्ष भारत में गणतंत्र दिवस बहुत धूमधाम से मनाया जाता है, क्योंकि इस दिन ही भारत का संविधान लागू हुआ था। गणतंत्र दिवस को राष्ट्रीय पर्व के रूप में मनाया जाता है। भारत देश का संविधान भारतवासियों को कई मौलिक अधिकार देता है, जैसे समानता का अधिकार, शिक्षा का अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार आदि। भारतीय संविधान कब लागू हुआ? 26 जनवरी 1950 को भारत का संविधान लागू हुआ था। भारतीय संविधान लागू होते ही भारत देश पूरी तरह से लोकतांत्रिक गणराज्य बन गया था। इस दिन ही भारत देश में भारतीय शासन और कानून व्यवस्था लागू हुई थी। 26 जनवरी 1950 से पहले भारत देश ब्रिटिश वर्चस्व या प्रभुत्व के अधीन था। भारतीय संविधान का निर्माण डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी ने किया था, जिन्हें हम बाबा साहेब अंबेडकर के नाम से भी जानते हैं। डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी को भारतीय संविधान का जनक भी कहा जाता है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर उस समय प्रारूप समिति के अध्यक्ष विधिवेत्ता थे। दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन में प्रारूप समिति और डॉक्टर अंबेडकर जी ने भारतीय संविधान का निर्माण किया था। भारत का संविधान दुनिया का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। गणतंत्र दिवस का महत्व। गणतंत्र दिवस समारोह सभी भारतीयों के लिए एक गर्व का दिन होता है, क्योंकि इस दिन ही भारत एक गणतंत्र राष्ट्र बना था। 26 जनवरी को ही भारत का अपना संविधान व कानून व्यवस्था लागू हुई थी। इस संविधान के तहत भारत के नागरिकों को कई मौलिक अधिकार दिए गए थे, जैसे पहला, समता या समानता का अधिकार, दूसरा, स्वतंत्रता का अधिकार, तीसरा, शोषण के विरुद्ध अधिकार, चौथा, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, पांचवा, संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार, छठा, संवैधानिक अधिकार।
गणतंत्र दिवस समारोह। गणतंत्र दिवस पूरे भारत में मनाया जाता है। गणतंत्र दिवस समारोह विशेष रूप से भारत की राजधानी दिल्ली में बहुत उत्साह के साथ मनाया जाता है। 26 जनवरी को हर साल भारत के राष्ट्रपति जी द्वारा इंडिया गेट में राष्ट्रध्वज को फहराया जाता है और इसके बाद सामूहिक रूप से खड़े होकर राष्ट्रगान गाया जाता है। राजधानी नई दिल्ली राजपथ पर एक भव्य परेड इंडिया गेट से राष्ट्रपति भवन तक आयोजित किया जाता है। इस परेड में भारतीय सेना के विभिन्न रेजिमेंट जैसे वायुसेना, नौसेना, थल सेना आदि सभी भाग लेते हैं। इस समारोह में भाग लेने के लिए देश के विभिन्न विद्यालयों या राज्यों से बच्चे व छात्र छात्राएं भी शामिल होते हैं। सभी के लिए गणतंत्र दिवस समारोह में भाग लेना एक सम्मान की बात होती है। निष्कर्ष, देश का संविधान व कानून व्यवस्था का सम्मान और पालन करना प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य है। देश की संविधान की गरिमा को हमेशा बनाए रखना चाहिए। सभी भारतीयों को अपने देश की संविधान की सुरक्षा, शांति, समरसता और एकता को बनाए रखने में सहयोग करना चाहिए। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।